इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Itratuf C P capsule antifungals नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। यह कवक को बढ़ने से रोकता है और इसका इस्तेमाल मुंह, गले, योनि और शरीर के अन्य हिस्सों के इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है, जिसमें नाखूनों और पैर के अंगूठे भी शामिल हैं। यह फंगल सेल मेम्ब्रेन को नष्ट करके कवक को खत्म करता है। Itratuf C P capsule को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार लिया जाना चाहिए। इसे साबुत निगलना चाहिए और भोजन के साथ लिया जा सकता है। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए दवा को सटीक अंतरालों के बाद लें तथा प्रिस्क्रिप्शन पूरा होने तक इसे लेते रहें, भले ही आपके लक्षण कुछ दिनों के बाद सही हो जाएं। अगर आप इलाज को बहुत जल्द रोकते हैं तो इन्फेक्शन वापस आ सकता है और अगर आप खुराक लेना भूल जाते हैं तो आप अपने संक्रमण का जोखिम बढ़ा सकते हैं, जो कि आगे के इलाज के लिए प्रतिरोधक हैं। अगर आपका संक्रमण ठीक नहीं होता है या स्थिति और खराब हो रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा के सबसे आम साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, जुकाम, खांसी, धुंधली नज़र और माहवारी से संबंधित समस्या शामिल हैं। आप इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से पूछ सकते हैं। अगर आपको एलर्जिक रिएक्शन के कोई लक्षण जैसे कि त्वचा में गंभीर रैश, टिंगलिंग, सांस लेने में परेशानी, आपके चेहरे, होठों, जीभ या गले में सूजन हो तो इमरजेंसी मेडिकल मदद लें। अगर आप गर्भवती हैं या गर्भवती हो सकती हैं तो इसे न लें जब तक आपका डॉक्टर आपको इसे लेने के लिए नहीं कहता। अगर आपको कभी भी हार्ट फेलियर, कमज़ोर इम्यून सिस्टम यानी कि एच I डर सहित किडनी संबंधी समस्याएं या त्वचा का पीला पड़ना यानी कि पीलिया जैसी लिवर की समस्याएं हुई हैं तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। हो सकता है यह दवा आपके लिए उचित न हो। अगर आपका इलाज एक महीने से अधिक समय के लिए है तो आपका डॉक्टर आपके रक्त का परीक्षण करके लिवर को चेक कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।